नमस्कार दोस्तों, मैं ashwani_pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ Israel में बहुत heavy protest हो रहा है Benjamin Netanyahu के खिलाफ। क्यों हो रहा है? क्योंकि Benjamin Netanyahu ने एक कानून पास करवाना चाहा है। अभी तक वो फ्लोर पे नहीं आया है, उसमें वोटिंग होगी और वोटिंग में अगर वो पास हो जाता है तो वो कानून बन जाएगा। फिलहाल के लिए ये प्रस्ताव ही है, लेकिन जब तक ये कानून नहीं बना है उससे पहले ही heavy protest हो रहा है Israel में। अब इस कानून में ऐसा क्या है कि Israel के आधा लोग इसका विरोध कर रहे हैं और आधा समर्थन भी कर रहे हैं, दो मत है। देखो, Benjamin Netanyahu की जो इमेज है वो बहुत कट्टर राष्ट्रवादी और एक दक्षिणपंथी नेता की है और बहुत ज़्यादा धार्मिक भी हैं। तो इस वजह से ये हमेशा चाहते हैं कि देश की सुरक्षा और देश के विस्तार में जो चीज़ें बाधा बनती हैं उनको हमेशा के लिए हटा दिया जाए। अब ये हैं तो लिक्विड पार्टी के नेता, लेकिन इन्होंने कई सारी पार्टियों से और गठबंधन करके अपनी सरकार 2022 में बनाई थी। तो कुछ नेता थे जो दूसरे पार्टियों के थे, लेकिन इनकी पार्टी में वो मंत्री थे। फॉर द एग्जाम्पल के लिए जो इनका defence minister था उसको इन्होंने बर्खास्त कर दिया, मिनिस्ट्री ही छीन ली है। क्यों छीन ली? क्योंकि इनके जो प्रस्ताव था उसका वो समर्थन नहीं कर रहा था। प्रस्ताव इनका ये है, जो सुप्रीम कोर्ट है Israel की, उसमें जो न्यायाधीश का चुनाव होगा उसमें गवर्नमेंट का भी हाथ रहना चाहिए। इन लोगों का कहना है, जो समर्थन कर रहे हैं इस प्रस्ताव का, कह रहे हैं दुनिया भर की जितनी भी डेमोक्रेटिक कंट्री है उनमें जब न्यायाधीश चुना जाता है तो थोड़ा बहुत उसमें सरकार का भी हाथ होता है, लेकिन Israel में ऐसा बिल्कुल नहीं है। अभी तक जितने भी न्यायाधीश चुने गए हैं वो सारा न्यायाधीश ही अगले न्यायाधीश को चुनता है और कोई उसमें मिनिस्ट्री इंटरफेयर नहीं करती है। यही इंडिया में भी कुछ दिन पहले बहुत ज़्यादा इस पर चर्चाएँ हो रही थी न्यायाधीश के चुनाव को लेकर। सेम बात Israel में है कि गवर्नमेंट का भी हाथ उसमें होना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट तो पब्लिक द्वारा चुन के आती है, तो पब्लिक का ही अगर प्रतिनिधित्व गवर्नमेंट कर रही है और पब्लिक के ही लिए कानून व्यवस्था बनाई गई है, तो जो कानून व्यवस्था का रखवाला है सुप्रीम कोर्ट, उसमें जो न्यायाधीश बैठा है वो अपने मन से कैसे आ सकता है, यानी कोलोजियम के तहत कैसे आ सकता है। इस वजह से इन्होंने कहा कि हम एक प्रस्ताव लाएंगे जिसमें से ये क्लियर हो जाएगा वो प्रस्ताव पास होने के बाद में कि इन द फ्यूचर अगर कोई भी चीफ जस्टिस बनता है तो उसमें मंत्रियों का भी हाथ रहेगा, वो भी वोटिंग करेंगे, वो भी थोड़ा बहुत भूमिका निभाएंगे चीफ जस्टिस के चुने जाने में। इसमें क्या हुआ, heavy protest हो रहा है। मतलब इतना heavy protest तो मैंने कभी Israel में देखा ही नहीं है जिस लेवल पे प्रोटेस्ट हो रहा है। अब Benjamin Netanyahu क्यों ऐसा चाह रहे हैं? कह रहे हैं कि ये जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं ये क्या करते हैं, जो गाजा पट्टी है या जो शरणार्थी हैं Israel में, इनको बहुत ज़्यादा सुरक्षा प्रोवाइड करवा देते हैं, हमारी सरकार को एक्शन नहीं लेने देते हैं इनके अगेंस्ट। तो इस वजह से हम चाहते हैं कि जब हम चुनेंगे अपने चीफ जस्टिस को तो वो थोड़ी हमारे फेवर में रहेगा। देखो, अल्टीमेटली उनका एक ही मैटर है कि चीफ जस्टिस बीच में आ जाते हैं जब मैं किसी भी तरह का क्रैकडाउन चालू करता हूँ गाजा पट्टी को कब्जा करने में या शरणार्थियों को उनको हिसाब से रखने में या फिर टेररिस्ट को न्यूट्रलाइज करने में, तो ये सुप्रीम कोर्ट का बीच में कहाँ से आ जाता है सिस्टम। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट की पावर थोड़ी कम कर दी जाए और हमारी पावर बढ़ा दी जाए। जब हम ही चुनेंगे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को तो वो हमारे अगेंस्ट बोलेगा तो हम महाअभियोग लगा के उसको हटा देंगे, ये सोच रहे हैं Benjamin Netanyahu. लेकिन अमेरिका और अन्य देश भी ये चाह रहे हैं कि ऐसा ना हो, ये बिंदु की Israel में ही आधा लोग चाह रहे हैं कि ऐसा ना हो, क्योंकि Israel में भी बीस परसेंट मुस्लिम रहते हैं। वो चाहते हैं कि अगर ऐसा हो गया तो ये बहुत हाई लेवल पे बहुत हार्ड हैंड से डील करेंगे टेररिस्ट के साथ में, गाजा पट्टी वालों को, और कब्जा करेंगे ज़मीन फ़लस्तीन की, और जो वहाँ पे शरणार्थी हैं उनके साथ में भी बहुत ही हार्ड तरीके से बर्ताव करेंगे Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu कितने फार राइट नेता हैं ये यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ से आप कंपेरिजन कर सकते हो। तब भी योगी आदित्यनाथ उस लेवल के फार राइट नहीं जितने फार राइट Benjamin Netanyahu हैं, क्योंकि वो बड़े लीडर हैं कंपेरेटिवली योगी के, क्योंकि वो प्रधानमंत्री के पद पे हैं। तो इस वजह से वहाँ बहुत ज़्यादा protest हो रहा है और उन्होंने अपने रक्षा मंत्री को ही बर्खास्त कर दिया है, क्योंकि उन्होंने कहा था कि ये ठीक नहीं है। और उन्होंने क्यों कहा था इसका भी एक कारण है। यो गैलेंट नाम है उनका, जो उनके रक्षा मंत्री थे। उन्होंने कहा देखो ईरान और ये सब देश लगे हुए हैं, चाहते हैं कि हमारे अंदर भेदभाव हो जाए और थोड़ी यहाँ पे अस्थिरता बन जाए, पूरा यूनिटी हमारा ख़त्म हो जाए, protest वगैरह हो, तो उसका फ़ायदा उठा के वो हमारे ऊपर कोई जालसाजी करके और कुछ अटैक वगैरह करवा पाए Israel में। तो इस वजह से हम चाहते हैं कि इस कानून का बहुत विरोध हो रहा है, तो ये विरोध होना भी बंद हो जाए और ये कानून भी ना आए। लेकिन Benjamin Netanyahu अपने माइंडसेट में पूरा क्लियर है कि इसको हम पास करवा के ही रहेंगे। और जब उनको फायर किया उसके बाद में कुछ लोग जो कह रहे थे नहीं हम इसका समर्थन नहीं करेंगे, उनके समर्थन में आ गए। हालांकि कुछ लोग जो बिल्कुल बीच में खड़े थे वो बिल्कुल विरोध में भी चले गए कि आप ऐसे कैसे कर सकते हो कि हमारे रक्षा मंत्री को बाहर कर दिया। और यार लापिड जो दूसरे समूह के नेता हैं वो भी कह रहे हैं ये बहुत गलत हुआ है, रक्षा मंत्री को फायर नहीं करना चाहिए था। लेकिन रही बात Benjamin Netanyahu की, तो वो बिल्कुल क्लियर है कि हम इसको पास करवा के ही रहेंगे और जो सुप्रीम कोर्ट का पावर है उसको कम करके रहेंगे, क्योंकि ये बीच में बाधा बनते हैं, हमें कोई भी ऐसी ड्राइव नहीं चलाने देते हैं जो आतंकवादियों को पकड़ के हम अच्छे से उनको जेल कर सकें। इसी वजह से Israel में बहुत heavy protest हो रहा है। बाकी इन द फ्यूचर देखते हैं कि इस पे और क्या होता है, क्या ये पास हो पाता है या नहीं पास हो पाता है, क्योंकि अभी ये प्रस्ताव है, अभी इस पे फ्लोर टेस्ट होगा यानी वोटिंग होगी और उसके बाद क्लियर होगा कि पास हुआ या फेल हुआ।